नमस्कार बच्चों, कक्षा दसवीं की samajik Vigyan ardhvaarshik Pariksha और वार्षिक परीक्षा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना। samajik Vigyan चैप्टर कौन सा है, अध्याय का नाम है भारत में राष्ट्रवाद। हमारा क्वेश्चन है नमक यात्रा की चर्चा करते हुए, नमक यात्रा, गांधी जी ने नमक यात्रा शुरू करी थी। अंग्रेज लोग ने एक नमक का कानून बनाया था और उस कानून के अंतर्गत अंग्रेजों ने यह कहा था कि भैया कोई भी भारत देश का आदमी नमक नहीं बना सकता, जबकि देश अपना, नदी अपनी, समुद्र अपना, और अपन को भी मना कर रहा है कि तुम नमक मत बनाओ करके। अंग्रेज लोग नमक बनाते थे और महँगे दाम पर बेचते थे, है ना। तो नमक इसकी इसी के लिए मतलब कि नमक एक नमक के नमक यात्रा हुई थी, है ना। नमक यात्रा की चर्चा करते हुए स्पष्ट करें कि ये उपनिवेशवाद, उपनिवेशवाद का मतलब होता है अंग्रेजी सरकार के खिलाफ प्रतिरोध का एक असरदार प्रतीक था ना। पहले समझो नमक यात्रा क्या होती है। भारत को एकजुट करने के लिए गांधी जी को नमक एक शक्तिशाली प्रतीक दिखाई दिया। इसके कारण उन्होंने निम्नलिखित प्रयास करे। क्या करे देखो, गांधी जी ने गांधी जी ने 31 जनवरी 1930 को वायसराय इरविन को एक खत लिखा। इस खत में उन्होंने 11 मांग का उल्लेख करा। कितनी मांग मांगे उन्होंने? 11 मांग। इसमें सबसे महत्वपूर्ण मांग नमक कर को खत्म करने के बारे में था। नमक में जो टैक्स लग रहा है, नमक का टैक्स, नमक का जो कर है वो उसको खत्म करना चाहिए। नमक का अमीर गरीब, नमक का उपयोग अमीर भी करते थे और गरीब भी करते थे, सभी उपयोग करते थे। ये भोजन का एक अभिन्न हिस्सा था। खाने में अपन नमक नहीं डालेंगे तो स्वाद आने नहीं वाला। इसलिए नमक पर कर और उसके उत्पादन पर <coughs> सरकारी इज-, इजारेदारी को गांधी जी ने ब्रिटिश शासन का सबसे दमनकारी पहलू बताया कि यार तुम नमक जैसी जो खाने की चीज़ है तुम उसमें तक मतलब कि यार पे-, लूट रहे हो, मतलब उसमें तक तुम टैक्स लगा रहे हो। ऐसा किसने बताया? गांधी जी ने बताया। किसने बताया? गांधी जी ने बताया। ठीक है, है ना, सबसे दमनकारी पहलू बताया। इसके बाद गांधी जी का यह पत्र एक अल्टीमेटम की तरह था, मतलब चेतावनी की तरह था। उन्होंने लिखा था कि अगर 11 मार्च तक उनकी मांगें नहीं मानी गई तो कांग्रेस अवज्ञा आंदोलन छेड़ देगी, है ना। कि अगर जो 11 मांगे गांधी जी ने माने थे, अगर सरकार ने उनकी 11 मांगों को पूरा नहीं करा तो 11 मार्च तक उन तो भैया कांग्रेस जो रहेगी वो अवज्ञा आंदोलन छेड़ देगी। <coughs> और इरविन जो था वो झुकने को तैयार नहीं था, इसलिए गांधी जी ने 78 विश्वस्त वॉलंटियरों के साथ नमक यात्रा शुरू कर दी। यह यात्रा साबरमती में गांधी जी के आश्रम से 240 किलोमीटर दूर, पैदल चले थे वो 240 किलोमीटर ना, 240 किलोमीटर दूर दांडी नामक गुजराती तटीय कस्बे में जाकर खत्म होनी थी। गांधी जी की टोली ने 24 दिन तक हर रोज 10 किलोमीटर चले। 24 दिन तक रोज 10 किलोमीटर चले, तो 24 दिन में 240 किलोमीटर वो लोग कवर कर लिए।
महात्मा गांधी जहां भी रुकते, हजारों लोग उन्हें सुनने आते। इन सभाओं में गांधी जी ने स्वराज्य का अर्थ स्पष्ट किया और आह्वान किया कि लोग ब्रिटिश सरकार की शांतिपूर्वक अवज्ञा करें, है ना, यानी अंग्रेजों का कहा ना माने, अंग्रेज लोग जो बात कह रहे हैं उनका कहना बिल्कुल भी नहीं मानना है। छः अप्रैल को वह दांडी पहुंचे और उन्होंने समुद्र का पानी उबालकर नमक बनाना शुरू कर दिया। यह कानून का उल्लंघन था। अतः स्पष्ट है कि नमक यात्रा उपनिवेशवाद के खिलाफ प्रतिरोध का एक असरदार प्रतीक था कि भैया गांधी जी ने नमक यात्रा करे और लाखों लोग, वो हजारों लोग उनके साथ सहयोग शामिल हुए और उन्होंने नमक बना करके अंग्रेजों का विरोध किया।